क्या शिवपाल और अखिलेश आएंगे साथ साथ क्या यूपी फते करने में चाचा देंगे भतीजे का साथ क्या मनमुटाव भुला कर अखिलेश चाचा शिवपाल को गले लगाएंगे सवाल कई हैं और जोरो पर भी हैं क्योंकि 2022 में चुनाब भलेई देश के पांच राज जो में होने हैं लेकिन चर्चा सर्फ उत्तर प्रदेश की सबसे ज्यादा है और उसमें भी अखिलेश की समाजवादी पार्टी की वजह हैं खुद अखिलेश यादव उनका कामकाच योगी को घेरने का उनका तेज तरार तरीका और मुद्दा अब चाचा से वापस हाथ म जाने का काम खुद सपास सनरक्षक मुलायम सिंग यादव करने वाले हैं जी हां खबर तो यही है कि चाचा भतीजे के बीट पिछले करीब सारे चार साल से चल रहे मनमुटाव पर अब ब्रेक लगने वाला है और इसे सुलचाएंगे खुद नेताच यह दावा किया है मु धानसभा चुनाव में दोनों साथ नजर आएंगे शिवपाल बहुत सहनशील वेक्ती हैं शिवपाल और अखिलेश दोनों चाचा भतीजे हैं और भावनात्मक रूप से मुलायम सिंग यादव से जुडाव रखते हैं और बहुत शीग्र मुलायम सिंग यादव इस मामले अखिलेश यादव के अलग-अलग लड़ने का नुकसान समाजवादी पार्टी को होगा उमीद है कि चुनाव से पहले दोनों एक साथ हो जाएंगे शिवपाल वैसे भी कई मौकों पर समाजवादी पार्टी के साथ जाने की इच्छा जता चुके हैं लेकिन बदले में सिर्फ अपना और अपने समर्थकों का सम्मान चाहते हैं समाजवादी पार्टी से सर्फ सम्मान मिलेगा तो चाचा शिवपाल सपा के साथ जाने में बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे उनको जोड़ा जाए और सभाविक है कि चाचा का भी एक दल है उस दल को भी साथ लाने का काम करेंगे पूरा सम्मान उनका होगा और ज्यादे से ज्यादे सम्मान करने का काम समाजवादी लोग करेंगे यह आपको मैं भरोसा दिलाता हूँ मैं दो साल से कह रहा हूँ एलाइंस कर लोग और जाहे बिले कर लोग लेकिन हमारे पीछे जितने भी लोग जीतने वाले लोग और 403 में अगर जीतने वाले हो और हमारा जितना अभी हग हो और अब तो भतीजे अखिलेश भी चाचा के सम्मान का आश्वासन दे चुके हैं वैसे भी शिवपाल यादव को उनका सम्मान मिलना भी चाहिए अगर मुलायम सिंग यादव ने पार्टी के स्थापना की पार्टी का लालन पालन किया तो उसमें सहयोग शिवपाल यादव का भी रहा है शिवपाल यादव ने कुछ नहीं तो 40 से 45 सार नेता जी के साथ काम किया है सपा को बुलंदियों तक पहुँचाने में पूरा सहयोग किया है लेकिन 2017 में समाजवादी पार्टी में छिडी आपसी रार ने सब कुछ तहस नहस कर दिया था अखलेश यादव सपा के प्रमुख बन गए थे और शिवपाल यादव को प्रदेश अथ्यक्ष के पद से हटा दिया गया था उनकी जगे नरेश उत्तम को इस एहम पद की जिम्मेदारी सौपी गई थी लेकिन अब साधे चार साल की दूरियों के बाद लगता है मुलायम सिंग्यादव खुद भाई और बेटे को साथ लाने में आगे आएंगे और समाजवादी पार्टी फिर एक बार संगचित होकर इस चुनाव में उत्रेगी और विरोधियों को अपना दमखम दिखाएगी वैसे आपको क्या लगता है क्या प्रसपा कास सपा से जुड़ जाना सही फैसला होगा आप क्या चाहते हैं क्या आप भी चाचा भतीजे को 2022 के चुनाव में साथ साथ देखना चाहते हैं अपनी राए हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं